कोई isolated activity नहीं थी, ये कोई एक ही परिसंपत्ती को target करके करी हुए आक्टिविटी नहीं थी, ये पूरे काफी लंबे समय से हदवाने के अंतरगर सरकारी परिसंपत्तियों को अलग-अलग शेत्यों है, बचाने का, सुरक्षित करने का, अतिक्रमन मुत्त कराने का अभियान च स्ट्रक्षर को कुछ लोग मदर्सा कहते हैं, कुछ लोग उसको पूर्नमाज स्थल कहते हैं, लेकिन उसका विदिक रूप से दस्तावेजों के अंतरगत कोई अस्तित्व बरतमान में नहीं है, उनको हमने खाली कराया, जो ओपन स्पेस था, उसका कबजा ले लिया गया औ एक नोटेस परिसंपत्यों पर स्ट्रक्षर पर चस्पा करा दिया, क्योंकि कथित रूप से ये एरिया मलिक का वगीचा नाम से जाना जाता है, जबकि काग जो में जो डॉक्यूमेंट्स हैं दस्तावेज हैं नगरमिगम के वहां मलिक का वगीचा के नाम पर दर्ज नहीं है, नगरमिगम के नजूर भूमी के रूप में दर्ज हैं, तो इन स्ट्रक्षर पर नोटेस चस्पा करें गए और खुद से ही अपना अतिक्रमन तीन दिन के अंदर हटाने के निर्देश दिये गए, तीन दिन के अंदर अतिक्रमन ना हटाए जाने के दशा में या तो चार तारिक के तिते निर्दारित करीगी, जिसमें तीन तारिक को काफी जादा मात्रा में जो प्रतिनिधी गण हैं, जो भी हितधारत लोग हैं, आसपास के शेत्रों के रहने वाले लोग हैं, वो समरांत लोग नगरमिगम के सभागार में आये और हमारी टीम के साथ उसके बावजूद जब हमने समय नहीं दिया क्योंकि हम अल्रेडी समय दे चुके थे तो हमारी जो रात को फ्लाग मार्श की कारवाई वी फोर्सेज वहां पहुंची अगले दिन के डिमॉलिशल ड्राइब के लिए तो उनके द्वारा कुछ डॉक्यमेंट्स प्रस्तुत करे उसका जब हम लोगों को वह कागज रिसीव हुआ तो उस कागज की उस आदेश की सैंक्टिटी को सुरक्षत रखते हुए उसका सम्मान करते हुए हमारे द्वारा अपने कारेले से उसकी पत्रावली ट्रेस कराई गए और यह वेरिफाई किया गया कि इसका डिस्पोजल क् से लेकर 2024 तक किया गया और नहीं किया गया उसका डिस्पोजल की जब विधिक स्थितिस पष्ट नहीं हुई तो जल्दबागी में डिमालेशन ड्राइव ना करके उसको उस दिन रोप दिया गया ताकि संबंदित वक्षों को वैधानिक कारवाई करने का परियात असर दिय जा सके किसी भी प्रकार की जल्दबाजी में ऐसी कोई कारवाई ना हो जो विधिधी विरुदोर या लीगल प्रासेस अपना कर ना करी जाए यह हमने एक्टिविटी को रोका गया मदर्सा जिसको कहा जा रहा है उस भवन को सील कर दिया गया सभी के सहमती ली गई वो हमार अगर नहीं हो रहा था किसी का घर आवास स्थान उसमें इंवाल्व नहीं था डाट वस्ट्रक्चर विच वाज इलीगल और उसको डिमालिश करने से पहले जितनी भी विधिक प्रक्रियाएं हो सकती हैं वो पूर्ण करी गई जब हमने अगले दिन 2007 के ओर का डिस्पोजल क उसके बाद इस बीच में संबंधित पक्ष के द्वारा मान्य उचिन्यायले से notice पर stay लगाये जाने की demand करी गई गई मानने उचिनयाले ने दो दिन सुनबाई करी और दूसरे दिन सुनबाई में ये निर्देश दिये कि जो याची का करता पक्ष है उनको किसी भी प्रकार की राहत दिये जाने से मना कर दिया गया। जो हम लोगों को जो मानिय उच नयाले से हमारा कम्युनिकेशन का माध्यम होता है अपने सरकारी अभूकेट्स के थूँ उनके थूँ कम्यूनिकेट हुआ प्रॉपरिंग राइटिंग के ओरल ओर्डेस में किसी भी प्रकार का रिलीव संबंदित पक्षा को मानिय उच नयाल को जो हमारे द्वारा दीमानिशन रहे जो है कंजनी उकरने का निर्ण लिया गया क्योंकि किसी भी प्रकार का स्टेस अंबंदित परिसंपक्ति पर नहीं था किसी व्यक्ति का कोई अधिकार नहीं था सामान्य रूप से एक विदिक प्रक्रिया अतिक्रमन हटाये जाने की अलग-अलग शेत्रों में चेंव रहे हैं तो इसे शेत्र में भी करी गई इसको हमारी टीमे मूग हुई हमारे रिसोर्सेज मूग हुए किसी को कोई नुकसान नहीं पहुचाया गया किसी को प्रवोक नहीं किया गया किसी को जो है उकसाने की कोशिश नहीं करी गई किसी भी प्रकार की कोई ऐसी आक्टिविटी करने की कोशिश नहीं करी गई जिस्ते होती है वो लगाई गई लेकिन कुछ अराजक तत्वों के द्वारा अन्प्रवोग्ड अन्हाम्ड अंटर्श्ट तरीके से पुरी कारवाई होने के बाद भी बड़ी मात्रा में विदिन हाफ एन आवर एकटा होकर जो है हमारी जो टीमें हैं नगरमिगम की उन पर पहला नहीं था तो जिस दौरान ये सारी विदिक प्रक्रिया चल रही थी जब हम सुनवाई कर रहे थे मानने उचनेयाले सुनवाई कर रहा था तो चहतों पर पत्थर उस दौरान इखटिक करे गए इसका मतलब इट वस प्लैंड कि जिस दिन भी दिमॉलिशन राइव होगी हम उस दिन इस तरह से पोर्सेस को अटैक करेंगे इस तरह से डिमॉरलाइज करने की कोशिश करेंगे स्टेट मशिनरी को तो पत्थरों का अटैक हुआ जब हमारी टीम पीछे नहीं हटी हमने डिमॉलिशन ड्राइव को जारी रखा हमारे ऑफिसर्स ने उसके बाद जब पहल अगा लगा कर आप लोगों ने विडियो में विडियो फुटेज में भी देखा आप लोग अभी तक सब कवर भी कर चुके हैं यह फैका गया यह भी अन्प्रोवोग था बिलकुल प्रोवोग नहीं किया गया था तब तक हमारी टीम ने किसी भी प्रकार का फोर्स इस्तेम असनाय शुरू हुई और उसके बाद भी टीमें पीछे नहीं हटी तो थर्ड स्टेप में उस मौब जो था अराजक तत्व उनके द्वारा थाने का घेराओ किया गया थाने में हमारे मेजिस्ट्रेट थे हमारे पुलिस कर्मी थे हमारे ऑफिसर्स थे हमारी कुछ मशीनरी थी टीमें थी असला था बहुत सारी चीज़ें थी तो थाने को घेरा गया थाने के अंदर जो लोग बैठे हुए तो उनको बाहर नहीं निकलने दिया गया उन पर पहले पत्थराव किया फिर पेट्रोल बंफैके गए थाने के बाहर खड़े वाहनों में आग लगा दी सारा थाने में भर गया और अंदर जो अफिसर्स थे उनको सफोकेशन होना लगा तो पहले अनौंस करा गया आसु गयस के गोले छोड़े गए अनौंस करा गया लाउट की स्पीकर पर कि आप लोग डिसबर्स हो जाएं अन्यथा आमको बलप्रयोग करना पड़ेगा उसके पानी की बचार भी अगनी शमन के माध्यम से करी गई ताकि उस आपको बुझाया जा सके और जो लोग अंदर फसे हुए हैं उनको सफोकेशन से बचाया जा सके ये भी किया गया उसके बाद भी जब वो माध डिसबर्स नहीं हुआ तो कुछ जगह से यह सूचना आई कि ज लिए वर की उसके बाद जो है और फोस्ते माल करने के आदेश दिए गये करा रखन करक्यों करें कर ने कीमर के नीचे फाइर minist करнесे काहमा। order किया इस स्थिति को देखते हुए हमारी टीमों की सुरक्षा को देखते हुए उसमें force हमारा जो maximum use हुआ वो थाने के protection में use हुआ बाकी जगे पर जादा force use करे बिना सर्फ अपने आपको asset करते हुए अपने आपको protect करते हुए ही अगया को बचाये गया जैसे ही ठाने से इन लोगों को disperse किया गया जो अराजक तत्व थे और वहां उपद्रव मचा रहे थे और लोगों की जान लेने की कोशिश कर रहे थे ठाने से disperse करने के तुरंत बाद एक शेतर पढ़ता है गानी नगर आप सब लोग जानते हैं इस mob के द्वारा उस शेतर को घेर लिया गया जानी नगर के शेतर में मिश्रित आबादी हैं वहां सभी धर्मों के सभी communities के लोग रहते हैं कोई एक विशेश समुदाय महानिवास नहीं करता है उस शेतर को घेरा गया उससे भी terrorize करने की जो है